मुझे टिकटॉक पे मुझे किसी ने मैसेज किया, मैं इसके अंदर सिक्योरिटी लेवल लगाऊंगा।
अच्छा, मतलब कि आपकी आपकी बाइक पे कोई चोरी करके डेट मारने नहीं जा सकता।
मैं कहा यार वो भी कोई इतनी बड़ी बात नहीं, वो डिवाइस लगा दोगे। सर नहीं नहीं नहीं, डेट वाला तो चक्कर ही कोई नहीं, नहीं डेट्स खा सकता है <laughs> मार नहीं सकता।
<laughs> सही है भाईजान, एक बड़ा मुश्किल सवाल आपसे पूछने लगा।
सबसे पहले मुझे एतराज़ है बाली भाई, आपने मुझे भाईजान कहा, हालांकि आप मेरे भाईजान हैं, आप देखें अपना हुलिया देखें मेरा यार, अल्लाह का वास्ता है यार, ऐसे ना कहें मुझे प्लीज़ भाईजान, आप मेरे भाईजान हैं।
अच्छा सर, अस्सलाम वालेकुम PakWheels, क्या हाल चाल है आपके? मेरा नाम है बहराम अली और आज जिस बंदे की बाइक का हम ओनर रिव्यू लेकर आए हैं भाई, उसकी सिर्फ मैं आपको शक्ल ही दिखा दूँ ना तो मुझे कोई ज़रूरत नहीं है उनका Introduction कराने के लिए। और माशाल्लाह माशाल्लाह उनकी बाइक भी इतनी खूबसूरत है, मतलब कि एक होता है ना सही शौक़ जो होता है ना, वो पूरा उन्होंने अपना शौक़ पूरा किया है इस बाइक के साथ और उसकी एक एक चीज़ जो है वो बेहतरीन होती है। इवन कि अभी अगर आप कैमरा मोड़ें तो देखें हमारे साथ हैं डीजे बट साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल चाल है?
सामने मैं ठीक हूँ।
अब अभी उनकी शौक़ की आप ये हद देख लें कि वो अभी भी वो कह रहे थे कि नहीं ये मिट्टी नहीं नज़र आनी चाहिए, मेरी बाइक परफेक्ट हो इस रिव्यू के लिए। तो इतना प्यार है उनको अपनी बाइक से, और अभी भी जो प्यार है और उससे पहले भी जो उन्होंने सारी उसकी मॉडिफिकेशन की है, कस्टमाइजेशन, उसमें एक एक चीज़ का जो है ना उसमें प्यार नज़र आ रहा
मैं बाइक के रिव्यू से पहले एक क्वेश्चन और करूंगा, वो जो सुनील भाई कहते हैं बाली इस बंदे को ढूंढ, वो कहीं मेरे बारे में तो नहीं कह रहे थे <laughs>
है। सर हुक्म। हम्म हाँ सर, हो भी सकता है जिस तरह की आपकी खूबसूरत बाइक है उस बिल्कुल बनता भी है सर।
कि बाली इस बंदे को ढूंढ, इसका रिव्यू करना है।
बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है।
अच्छा
अच्छा तो सर सबसे पहला हमारा सबसे famous question, make model variant.
sir, yes, make DJ Butt, bike का नाम डीजे बट और ये बाइक ही डीजे बट है sir, DJ Butt bike.
अच्छा बेहतरीन, बेहतरीन हो गया। अच्छा फिर भी ईयर मॉडल क्या है इसका, मतलब कि किस?
ईयर या एग्जैक्टली, क्योंकि नंबर प्लेट के ऊपर पीछे लिखा हुआ है ये 2012 मॉडल है, और ये क्लियर करना इसलिए क्योंकि सरकारी और जो गवर्नमेंट के जो डॉक्यूमेंटेशंस या जिससे कोई लीगली वे में हम गैर कानूनी काम नहीं कर सकते, तो ये काम ज़रूरी था।
सही है, ओके, वो पूरे होने चाहिए। हाँ बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही।
सर PakWheels इतना बड़ा नाम है, आ, मैं तो उसके मुकाबले में कुछ नहीं, लेकिन एक बात हमेशा याद रखिएगा, I love bikes, मैं क्रेजी हूँ यार।
अच्छा सही है।
वो बंदा जो गरीब था और जो 70 होते हुए एक 70 एल ओ क्यू चालीस बाईस नाइन्टी सिक्स में मेरे पास थी, ठीक है, तो यार <laughs> सर एक एक चीज़ याद होती है, ठीक है।
अच्छा सुनील साहब के साथ ही टच है कि मुझे भी अपनी बाइक है और गाड़ी का नंबर याद है। बेहतरीन।
एल ओ क्यू चालीस बाईस को मैं किक मारता यहाँ से और 600 किलोमीटर अयूबिया के अंदर मेरा कारोबार था, जब वहाँ पर मैं वहाँ पहुँचता था और फिर एक महीने बाद मुर्शिदों को हाज़िरी देने आता होता था। मेरे पीरो मुर्शद मेरी वालदा माजिदा, अल्लाह पाक उनको जन्नत में जगह दे, पिछले साल वो इंतकाल फरमा चुके हैं।
आमीन आमीन आमीन।
मैं फिर बाइक को किक मारता था, एक महीने बाद फिर 600 किलोमीटर का सफ़र तय करता था, फिर मैं 600 किलोमीटर का सफ़र तय करके मैं अपने बिजनेस में चला जाता था, एक दिन अपनी अम्मा के साथ गुजार कर।
क्या बात, क्या बात।
और उसके साथ साथ मुझे हफ्ते बाद वहाँ पर जो मेरा बिज़नेस था वो कॉफ़ी बेचता था मैं, कप चाहिए होते थे तो मुझे मेरे उस्ताद मोहतरम का एक ब्रांच ऑफिस वहाँ था इस्लामाबाद में, एफ टेन मरकज़ में।
अच्छा, ठीक है। हम्म।
मैं 70 को किक मारता था और मैं मरी और अयूबिया की दुश्वार गुजार पहाड़ियों वाले रस्तों में से ऐसा ऐसा करता, ढलवान में उतरता वह वापस आता था, कप लेता था, थाउजेंड कप्स की वो पेटी 70 बाइक पे पीछे रखते थे, एक हाथ से ऐसे और एक हाथ से ऐसे बाइक चलाते थे हम।
हम्म। हम्म। हम्म।
यस एग्जैक्टली ये, और ये स्टाइल मेरा ख्याल है तब से इतना पॉपुलर हुआ, आज हर बाइकर आप देखें एक पीछे बांधता है एक ऐसे और व्हील मारता है।
क्या बात,
तो वो तब मैं मतलब बाइक पे जाता था और वो सारा कप लेकर, तो क्रेजीपन मेरा जो है ना वो आज शुरू नहीं हुआ।
क्या बात, क्या बात, क्या बात।
अल्लाह पाक ने इज्जत दे दी, नाम दे दिया, गाड़ियाँ आ गई, ट्रक्स आ गए, सारा कुछ आ गया, लेकिन उसके साथ साथ हमने बाइक से मोहब्बत नहीं छोड़ी।
बिल्कुल सही, बेशक बेशक, मोहब्बत नहीं छोड़ी, बिल्कुल ऐसे ही है।
सर
वैसे लोग डीजे बट को बहुत जानते होंगे, बट ये कहानियाँ ना हमारे reviews में निकलती हैं।
मैं आपको एक चीज़ क्लियर करूं, जब ये तकरीबन अब छः महीने हो चुके हैं, छः महीने पहले इस बाइक को, सर छः महीने पहले सर ख्वारी शुरू हुई थी ना सर, छः महीने पहले की बात है।
हम्म। अच्छा अच्छा, ब्रांड न्यू लग रही है। हम्म। अच्छा।
और वो मैं आपको ये वीडियो ये देखें ना, ये लोग देख रहे हैं जो, ठीक है, ये वीडियो जो देख रहे हैं, ये बाइक पहले इस हालत में थी।
हम्म। ओके।
और
तो सर जी फ्रंट से बैक तक एक एक चीज़, जो बॉडी मॉडिफिकेशन, जो इंजन मॉडिफिकेशन, वो बताना शुरू करें, क्योंकि मेरे ख्याल से वही वाली बात है, हमने वेट काफ़ी करा दी है, लोग देखना चाहते हैं आपकी बाइक की एक एक डिटेल।
हम्म। बाली भाई, बाली भाई मैं बता दूंगा, ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਸਾਰੇ ਲੋਕੀ ਮੇਰੀ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਦੀਆਂ ਕਾਪੀਆਂ ਕਰਨ।
हम्म।
और यार सबसे पहले सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ क्लियर करूं, ਲੋਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਬੱਟ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਪੈਸਾ ਹੈ, ਰੱਬ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, तो यार तुम कोई इंपोर्ट करवा लो, जो मर्जी बाइक हायाबूसा मंगवा लो।
नहीं नहीं नहीं, ए नहीं करना, ए नहीं करना। हाँ।
मैं क्या यार हायाबूसा की कोई कॉपी नहीं मंगवा सकता कोई दूसरी, मतलब हायाबूसा सिर्फ एक ही तो नहीं है ना, ये बाइक एक ही है।
हम्म। हम्म।
अब ये मैं आपको बातें बता रहा हूँ और फिर हर दूसरा बंदा बना लेगा।
हाँ।
तो खैर हम ज़ीरो से स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे पहले इसको गंजा कर दिया गया, इसके पिछले शॉक ख़त्म कर दिए गए, अगले शॉक ख़त्म कर दिए गए, सिर्फ चेसी पे रह गई, इंजन भी इसका उतार दिया गया, सिर्फ चेसी रह गई।
सही है। हाँ। ठीक है, ठीक है।
और चेसी को चिट्टे डेंटर ने सबसे पहले इसका जो गाटा है, एग्जैक्ट गाटा ही कहेंगे गर्दन का, उसको उसने थोड़ा सा आगे से काटा, गर्म किया और उसका एक एक शेप बनाई थोड़ा सा।
हम्म। हम्म। सही है।
बाइक बाइक अब 125 से एक फुट 10 इंच लंबी हो चुकी है और हाइट तो इतनी है कि अगर मैं बैठूं तो बामुश्किल मेरे पाँव नीचे तक लगते हैं, मतलब मेरे पब लगते हैं।
ठीक है। लगते हैं, अच्छा।
तो मतलब बाइक को जब सबसे पहले हमने ये किया गया और उसके बाद इस बाइक की मैन्युफैक्चरिंग तैयारी।
सही है।
टैंक जब चिट्टे ने तैयार किया अपने हाथों से और स्पेशली उसके पेट में मैंने कहा यार सुराख कर और यहाँ पर तुम ना स्पीडोमीटर मैंने लगाना है।
हम्म। हम्म।
मैंने स्पीडोमीटर लगाना था, लेकिन यकीन करें pakistan में मुझे केबल नहीं मिल रही जो आगे से यहाँ तक एक लंबी केबल चाहिए जिससे स्पीडोमीटर चले, उसके बगैर स्पीडोमीटर नहीं चल सकता।
हम्म।
स्पीडोमीटर की कॉस्ट इतनी ज़्यादा नहीं है, वो thirty five hundred thirty six hundred rupee का डिजिटल चाइना का स्पीडोमीटर एलईडी में आ चुका है, जो गियर भी बताता है one two three four five six जितने भी गियर हों गाड़ी के, और वो ये भी बताता है कि क्या स्पीड चल रहा है।
बिल्कुल ऐसे ठीक है। हम्म हम्म।
इस बदले मुझे आरपीएम स्पीडोमीटर स्पीडोमीटर की जगह आरपीएम लगाना पड़ा, जो कि इस वक्त चल रहा है।
सही है। ठीक है।
जब हम इसको ऑन करते हैं तो इसका रात के वक्त इसकी लाल सुई जो सी बड़ी खूबसूरत लगती है, और जैसे ही हम इसका एक्सीलेटर देते हैं तो सुई जब चलती है तो बड़ा सुरूर आता है कि यार जो आरपीएम यहाँ पर होना चाहिए था।
हम्म। बिल्कुल ऐसे ही।
ये एक हार्ले डेविडसन की एक मैंने बाइक देखी थी, उसके अंदर ये था,
We rod में इसी तरह से आता है, टैंक में आता है।
ठीक है, तो वो मैंने ये देखा। उसके बाद फिर हैंडल बड़ा ज़बरदस्त जो है ना, ये भी इंपोर्ट किया गया, ठीक है।
अच्छा।
एक बाइक है हार्ले डेविडसन, उसी का ही जो है ये हैंडल जो है उसको इंपोर्ट किया गया।
हम्म।
उसके बाद ये अब आप स्पेशली देखें, ये एक चाइना से इंपोर्टेड हमने इसका मोबाइल का लॉक मंगवाया।
हम्म।
उसके बाद इसकी जो ये चीज़ें ये जेन्युइन रखी, ग्रिप्स, ये जेन्युइन इसलिए कि ज़रा हम कंफर्टेबल भी रहना चाहते हैं ना।
ग्रिप्स, हाँ। सही है, बिल्कुल ठीक है।
ये honda वाला मेरा प्यारा भाई है, एक नाम अब छोड़े, मेरा दोस्त है, उसने मुझे ये स्विच honda 100 का जेन्युइन स्विच दिया, जिससे आपकी बाइक यहाँ से ऐसे करेंगे तो आपकी बाइक की ये भी लॉक हो जाती है, ये ये बाइक लॉक हो जाती है, स्टीयरिंग यहाँ पर आपका स्विच ऑन होता है और उसके बाद ये चीज़, ठीक है।
सही है। हम्म। अच्छा, स्टीयरिंग लॉक, ठीक है। हम्म।
तो ओरिजिनल ज़ीरो मीटर उसने मुझे ये कहा कि बट भाई आपकी बाइक बन रही है तो फिर आप मेरी तरफ से ये गिफ्ट भी रखें, तो ये लगाया गया माशाल्लाह।
डन है। हम्म। उसके
उसके बाद फ्रंट की जो बत्ती है ये चौधरी हनान है, ये सारे देखें गिफ्ट आ रहे होते हैं।
उसके बाद फ्रंट की बत्तियां ये। सही है।
ये चौधरी हनान मैकलोर रोड पे है, मलिक नदीम के सामने, उसने मुझे ये हेडलाइट दी, कहता बट भाई हेडलाइट आपका ये सांस की नाली है उसकी, कि सांस चल रहा है उसका, ये देखें तो यस एग्जैक्टली।
ठीक है। हाँ। हम्म। हाँ, उसमें भी सारी एलईडीज आ रही हैं।
उसके साथ साथ फेस लाइट जो सी है ये दी गई, ये बेसिकली क्योंकि ये लाइट तो कभी भी रोशन नहीं हो सकती ना, इससे हमें आगे फ्रंट पे तो नहीं नजर आता, लेकिन ये फोग लाइट है और इसके साथ साथ हम बटन दबाएं तो वाइट में भी हो जाती है, तो जो भी लाइट हमें चाहिए होती है वो हम इसको रात के वक्त ऑन कर लेते हैं।
ये दोनों। हम्म। अच्छा, नाइस। और इन और इन गार्ड्स में भी।
यस गार्ड्स का, हाँ लाजमी बात है यार, इंसान है गिर सकता है, अगर हम गिर जाएं खुदा ना खास्ता तो ये गार्ड हमें बड़ा हमारी हाथों को बचा लेते हैं, बकाया किट तो हमने पहनी होती है।
अच्छा। हम्म। हम्म।
और गा, गार्ड्स के अंदर भी माशाल्लाह इंडिकेटर दिए गए, और ये देखें राइट पे इंडिकेटर ना सिर्फ उसके अंदर बल्कि साथ साथ शीशे में भी एलईडी एसएमडी इंडिकेटर दिया गया।
अच्छा। अच्छा।
इसलिए जब दो इंडिकेटर आ गए तो मैंने चाहा कि अब आगे फ्रंट पे हमें इंडिकेटर्स की ज़रूरत नहीं है और हमने उसकी जगह सेम इसी तरह बैक पे इंडिकेटर दे दिया, लेकिन उसको भी हमने बड़ा खूबसूरत रखने की कोशिश की।
हम्म। हम्म। हाँ, ये सारा आपका मड गार्ड वगैरह सब कुछ निकल जाता है। ये custom made mud guard है।
yes कस्टमर, यस एग्जैक्टली।
हाँ।
ये इसका भी आपको मैं पूरा एक ये देखें, ये वीडियो लोग देख रहे हैं किस तरीके से चिट्टा डेंटर लोहे के पीस को बना रहा है और उसके बाद हाथ से बनाने के बाद यस एग्जैक्टली, ठीक है।
हम्म। हाँ, हाथ से उसको हाथ से उसको पीट के जो है ना इसको शेप दी हुई है।
फिर उसके बाद ये बार जोन सी है ये इंपोर्ट की है बाहर से, ठीक है।
हम्म।
ये बार पूरी की पूरी जोन सी है उसके ऊपर फिट की गई, बैक लाइट लगाए गए, इसके हमने इंडिकेटर्स जोन से हैं वो लगाए गए।
हम्म। और उसके बाद जो सीट है वो सारी कस्टम कब?
सीट का आपको बड़ा मजा आएगा।
हाँ।
सीट आप चाबी दिखाइए, कोई चाबी दिखा दे, ये देखें सर ये चाबी है आपको, ये देखें ये सीट मास्टर ने, ये देखें मैं पूरी ताकत लगाता हूँ, छोड़ें आप अपनी ताकत लगाएं, काटें आज इस सीट को काटना है आपने, काटें, जोर लगाएं सर, काटें इसको, आप नहीं काट सकते सर, नहीं काट सकते, ये मैं आपको बता दूं सीट सर, ये आपको मैं पहले बता दूं कि सीट स्पेशलिस्ट है सर।
अभी हाँ। हाँ। हम्म। चल। हाँ, वाकई वाकई मतलब कि बिल्लियों से बच बच जाएगी अब ये। अच्छा।
ये मलिक नदीम का शुक्रिया कि उसने मुझे कहा कि भट्ट जी इसकी शेप नहीं सिर्फ बनाएगी, इसके ऊपर जो रैगजिन फिट किया गया वो भी अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा है।
हाँ।
उसने कहा भट्ट जी आप इसको लाइफ टाइम ले जाएं।
नहीं वैसे लग रहा है मतलब कि इस इस तरह से तो इतनी जोर लगा के तो मेरे ख्याल है कि फट जानी चाहिए थी, पर खैर।
<laughs> यार फट जा नहीं भाई, मेरी बात सुनो, मैंने पैसा लगाया, मैं बाली आपको क्यों कहूंगा कि इसको चाबी से ल...
हम्म। हाँ।
हमारा तो खुला चले, जब ये ना हो कि मैं बाहर जाऊं तो कोई सुए सुए मार दे।
अगली अगली नहीं नहीं अगली कॉल जो है ना वो सुनील साहब की आपको आएगी, उनको इस तरह की सीटों की बहुत ज़रूरत है क्योंकि उनकी एक दो चीज़ें हैं जो वो काफ़ी सीटें ख़राब करती हैं।
<laughs>
अच्छा, सबसे मज़ेदार चीज़ इसका पिछला स्विंग आर्म और ये मोनोशॉक।
जी जी जी, यस एग्जैक्टली, ये भी चिट्टे को क्रेडिट जाता है कि उसने मोनोशॉक तकरीबन चार दफ़ा चेंज किया।
हम्म। सही है।
एक डर्बी में ही एक डर्बी बाइक आता है, पहले यहाँ पर भी शेक ये ये शॉक यहाँ पर भी एक फिट किया गया, ठीक है, और उसको भी हमने चलाया लेकिन वो कंफर्टेबल नहीं था।
हाँ बिल्कुल सही है, ठीक है।
फिर उसके बाद पहले शॉक एक इधर था वो चेंज किया, फिर यहाँ लगाया वो चेंज किया, फिर उसके बाद चौथा पांचवा जो सा है ये अब फाइनल हुआ, और उसके साथ साथ चिमटा जो सा चेंज किया गया।
हम्म। सही है। हम्म।
चिमटे के साथ साथ फिर टायर और रिम की हमने मोटाई भी देखनी थी और उसको ये भी देखना था कि आया बाइक का इंजन उसको बर्दाश्त कर सकता है या नहीं कर सकता, क्योंकि हमने अब 100 110 पे जा रहे हैं, 120 तक या 150 तक ये बाइक जाना चाहिए, और आप बैठे स्पीडोमीटर लगाएं साथ, आप आप बैठे, अब आपका भी तो माशाल्लाह वजन देखें, लेकिन शायद आपकी वजह से 10 किलोमीटर स्पीड कम हो जाए, बट बाली भाई जाएगी जरूर, ठीक है सर।
हम्म। हाँ बर्दाश्त कर सकते हैं नहीं। हम्म। अच्छा। बिल्कुल। <laughs> ज़्यादा ही हो जाएगी, सौ से ऊपर नहीं जाएगी मेरे बैठ के, फिक्र ना करें।
अब ये ये हाँ शायद मैं नहीं कह सकता, इसका मैं कुछ नहीं कह सकता, मेरे वजन से चली जाती है। एग्जॉस्ट जो है वो बड़ा ज़बरदस्त, उसका जेन्युइन हमने इसका गाटा, इसको भी गाटा गर्दन से जो सा है इसका जेन्युइन हमने ये पीस लिया और ये जो सा है वो इम्पोर्टेड ही यहाँ पर आते हैं, वो हमने इसका लगाए।
हम्म। हाँ, एच के एस जैसमा।
अब आप इसका साउंड सुने ना, ये क्या डुग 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 डुग, हाँ शो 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 गाइस लाइव है और लाइव में ही इसका साउंड अगर आप तक पहुंचता है।
सुनाए सुनाए सुनाए, बिल्कुल सुनाए।
एक तो हमने हाफ साल स्टार्ट रखा बाइक, मुझे अब ये नहीं पता गियर में या नहीं है, लेकिन मैं देख लेता हूँ। हाँ जी गियर में था और बड़ा ज़बरदस्त हाफ साल स्टार्ट है, मतलब हाफ किक स्टार्ट है, not half साल स्टार्ट है, ठीक है।
वो half के स्टार्ट ऐसे ही है।
और आप इसका साउंड साउंड इसका ऐसे चेक करवाना पड़ेगा मुझे, ना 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 जोर नहीं देंगे, नहीं सर, सर ये साउंड है, ये साउंड सुन लें,
नहीं, क्या बात।
ये जेन्युइन साउंड है और ये मजा है। और बाइक चलाने का मजा तभी आता है कि आप आप नॉर्मली जाएं, या एग्जैक्टली।
हाँ कि जब बहुत ज़्यादा आपको वो तंग ना करे, बट फिर भी
तो ये चिक चिक
सही है, ज़्यादा लाउड नहीं है।
सर नहीं नहीं कोई कोई लाउड नहीं है बाली भाई, लेकिन बात यह है ना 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 अच्छा चले आपने बंद कर दिया, हम बटनों पे रखते हैं इसको, हमारा बटनों पे स्विच स्विच हम बहुत कम हिलाते हैं क्योंकि इसके अंदर ही हमने सारे निज़ाम रखे हुए।
हाँ अच्छा अच्छा अच्छा, सॉरी। सही है, बेहतरीन है।
और मज़े की बात, आ, आपका शुक्रिया कि आप मुझे कुछ समझते हैं।
हम्म।
<laughs> दुनिया भी समझती है बाली भाई।
ज़्यादती कर रहे हो वेल। हाँ।
तो मुझे टिकटॉक पे मुझे किसी ने मैसेज किया कि बट भाई मैंने ना इसका एक आ, वो बनाया पूरा एक सिक्योरिटी लेवल, और मैं कहा यार उधर से पच्चीस सौ का मिलता है, मुझे तेरी ज़रूरत नहीं।
हम्म। अच्छा।
कहता बट भाई आप लेकर तो देखें, मैं इसके अंदर सिक्योरिटी लेवल लगाऊंगा, कोई आपकी बाइक लेकर जाएगा, आपके मोबाइल पे पूरा नक्शा गूगल मैप खुला होगा कहाँ कहाँ बाइक गई है।
हम्म। अच्छा, मतलब कि आपकी आपकी बाइक पे कोई चोरी करके डेट मारने नहीं जा सकता।
मैं कहा यार वो भी कोई इतनी बड़ी बात नहीं, वो डिवाइस लगा दोगे। सर नहीं नहीं नहीं, डेट वाला तो चक्कर ही कोई नहीं, नहीं डेट्स खा सकता है <laughs> मार नहीं सकता।
<laughs> सही है।
एक खास चीज़ मैं आपके कैमरामैन को दिखाना चाहूँगा कि यार ये देखें चेन, ये आपको लगता है किसी एक मोटरसाइकिल का चेन है, कोई नॉर्मल बाइक नहीं, ये सर 1.3 एक पूरा चेन और दो चेन खरीद कर उसको ये चेन हमने पूरा किया गया।
दिखाएं जी, दिखाएं। हाँ सही है।
गुरियां ये पूरी होती नहीं थी तो स्पेशली चेन किया गया
हाँ, क्योंकि वो ज़ाहिर बात है स्विंग आर्म लंबा हो गया है, उसकी चेन लेंथ वगैरह सारी।
सर। और और फिर जब इतना लंबा किया तो वो चेन आगे से मतलब वो थोड़ा सा ऐसे करता था, उसके लिए उसने स्पेशल ये रपटे लगाई, चिट्टे डेंटर ने बड़ा ज़बरदस्त ये काम किया।
हम्म। हम्म। हाँ वो स्लाइडर्स हैं प्रॉपर उसके।
मुझे इस चीज़ का बड़ा वो हुआ कि चिट्टे ने बड़ी मेहनत की है, इसमें कोई शक नहीं है।
नहीं नहीं सर, वो नज़र आ रहा है, बिल्कुल नज़र आ रहा है। भाईजान एक बड़ा मुश्किल सवाल आपसे पूछने लगा। I know कि वही वाली बात है कि इन Bikes की पे ज़्यादा जो है ना वो बंदा पसीना, खून पसीना ज़्यादा ज़्यादा लगाता है, बाकी चीज़ें बाद में आती हैं। बट इस स्टेज तक पहुंचने तक आपका कितना खर्चा आ चुका होगा?
सबसे पहले मुझे एतराज़ है बाली भाई, आपने मुझे भाईजान कहा, हालांकि आप मेरे भाईजान हैं, आप देखें अपना हुलिया देखें मेरा यार, अल्लाह का वास्ता है यार, ऐसे ना कहें मुझे प्लीज़ भाईजान, आप मेरे भाईजान हैं।
अच्छा <laughs> सर सर
दूसरी बात यह है कि यार शौक का कोई मुल नहीं होता, ठीक है, ये मैंने अपने शौक से तैयार की है, मैं जितने भी पैसे लगाए हैं ना, ना तो मैं बेच रहा हूँ।
सही है। हम्म।
और दूसरी बात आप कहेंगे यार नहीं बट भाई फिर भी पता तो होना कितने पैसे लगते हैं, तो भाई पाँच महीने से ऊपर छठा महीना स्टार्ट हो चुका है कि मैं दिन रात मैकेनिक के साथ और डेंटर के साथ, इसके जितने लोग काम करने वाले हैं उनके साथ मेरी कमिटमेंट और जो पार्ट्स आ रहे हैं pakistan से बाहर से, दुबई से, कराची से और पता नहीं कहाँ कहाँ से, जहाँ से भी वो पार्ट्स आ रहे हैं, बड़ा वो ठीक है।
हाँ हाँ हाँ। और जो दुबई से पार्ट्स आ रहे हैं उनके साथ भी ज़ाहिर बात है। हाँ।
लेकिन कीमत तो आपको छोटी सी बात है यार इसके, अगर अगर मैं एक मैं बताने लगा हूँ, इसकी जगह मैं अगर कोई ब्रांडेड एक कोई हैवी बाइक छोटी सी मंगवा लेता ना तो समझे इतने ही पैसे में आ जाए जी
चलो सर सर आपके लिए छोटी बात है बट स्टिल हम हाँ हाँ। अच्छा क्या बात है, वही सही बात है सर, आपने फिर सही उसका पूरा अखज़ निकाल दिया है कि वाकई शौक़ का कोई मोल नहीं होता।
सर।
तो हम वाकई इसकी प्राइस भी शौक़ का कोई मोल नहीं होता। तो वहाँ पे बात ख़त्म करते हैं, हम प्राइस के बारे में नहीं पूछेंगे क्योंकि उन्होंने जो भाईजान वाला मुझे कह दिया वो लगता है प्राइस पे नाराज़ हो गए थे। तो sir thank you so very much, आपने टाइम निकाला, आपने बड़ी माशाल्लाह आपकी प्यारी बाइक है, आपने उसका रिव्यू दिया। अच्छा जाते जाते एक और रिक्वेस्ट यार, अब हमारे व्यूअर से थोड़ी सी रिक्वेस्ट तो कर दें यार, हमें दो लाख तक तो जल्दी जल्दी पहुँचाएँ सब्सक्राइबर्स पर।
गाइस प्लीज़ अगर आप मुझसे प्यार करते हैं तो ये जो टारगेट मेरे बाली भाई ने दिया है दो लाख सब्सक्राइबर्स का, वो आज ही पूरा कर दें प्लीज़।
हाँ प्लीज़ यार
जो वीडियो देखे वो सब्सक्राइब ज़रूर करता जाए, please please please. Thank you,
sir, thank you. और सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया again, आपने टाइम निकाला, आप आए, आपने बल्कि अपने बिज़ी स्केड्यूल में से टाइम निकाला, क्योंकि मुझे पता है आपको, आपके साथ जो है बहुत सारे लोग मुंतज़र होते हैं, बट मिलना आपको बहुत मुश्किल है।
no problem, thank you,
तो thank you so very much. और व्यूअर्स आज होपफुली आपको इस पूरी बाइक का जो रिव्यू हमने दिया है वो बहुत अच्छा लगा होगा। मुझे पर्सनली इनकी जो एस्थेटिक सेंस है, कलर कॉम्बिनेशन, जो इन्होंने Modifications की हैं, एक अच्छा पैकेज है, एक प्यारा पैकेज है। मतलब कि पता चलता है कि एक बंदे ने अपनी शौक़ को जो है ना वो प्रॉपरली ट्रांसलेट की है। और मैं इस चीज़ को बहुत इस हक़ में हूँ, इन्होंने भी बल्कि बात की कि कोई भी बंदा एक ब्रांड न्यू चीज़ ख़रीद सकता है, बट एक चीज़ जो अपनी पहचान बनाना, उस चीज़ को सपोर्ट करना चाहिए। प्लस एक वही वाली बात है कि बहुत ज़्यादा एक एक्स्ट्रावेगेंट बजट अगर आप ना भी लेके चलो, ठीक है, आपने शौक़ पूरा कर रहे हैं ना, हर एक बजट में शौक़ पूरा होता है और वो करना चाहिए।
सिंपल.
वही वाली बात है, अगर आपके पास रिसोर्सेज हैं, अगर आपके पास चीज़ें हैं, तो pakistan में लोग भी बैठे हैं, pakistan में टैलेंट भी है, pakistan में चीज़ें भी आ रही हैं, ठीक है, तो आप बना सकते हो। और इसी के साथ एक और चीज़ भी मैं आपसे ऐड करता चलूँ कि अगर आप अपने कोई पुरानी बाइक बेच के नई बाइक, सेकेंड हैंड बाइक पे अपग्रेड करना चाहते हैं, तो यहाँ पे एक पॉपअप बैनर आ रहा होगा, वहाँ पर आप अपनी बाइक का जो है, पुरानी बाइक का एक अच्छी तस्वीरें खींचें, डिस्क्रिप्शन लिखें, अच्छी प्राइस मांगें और उसका ऐड पोस्ट कर दें। तो इसी तरह के शौकीन लोग जो इस तरह की Modifications कराना चाहते हैं वो आपकी बाइक को के ख़रीदने के लिए आपके पास भागेंगे और आप अपनी पुरानी बाइक बेच के अपनी नई बाइक ख़रीद सकते हैं। तो अगेन अपना ख्याल रखिएगा, दोबारा एक और वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।
Gari Ki Deals, only on PakWheels.